Hello friends, you all are welcome at Vector Educators. मैं आपकी इंग्लिश एजुकेटर स्वाति राठौर आप सभी का स्वागत करती हूँ आप सभी के अपने ऑनलाइन प्लेटफॉर्म VECTOR EDUCATORS पर। और फ्रेंड्स, जैसा कि आप सभी जानते हैं कि मैं इंग्लिश में आपके लिए डिफरेंट डिफरेंट शोज़ लेके आती हूँ, जैसे कि मैं आपके लिए एंटोनिम का शो लाती हूँ, सिनोनिम का शो लाती हूँ, ईडियम्स एंड फ्रेजेस और वन वर्ड सब्सटीट्यूशन का शो भी लाती हूँ। ऐसे ही मैं आपके लिए एरर डिटेक्शन एंड करेक्शन का भी शो लाती हूँ। तो डियर स्टूडेंट्स, अभी बीच में कुछ टाइम से मैं आपके लिए वीडियोस नहीं बना पा रही थी, थोड़ा ब्रेक सा लग गया था वीडियोस में, लेकिन अब एक बार फिर से हम लोग चीज़ों को रिवाइव करेंगे। इन शो में मैं आपको अच्छे अच्छे वोकैब और ग्रामर के रूल्स बताऊंगी। तो विदाउट वेस्टिंग मच टाइम हम अपना आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं। आज का जो हमारा टॉपिक है वो है एंटोनिम, और आप यहाँ पे देख सकते हैं कि ये एंटोनिम का Part-3 है, क्योंकि पार्ट 1 एंड पार्ट 2 हमने पहले ही एक बार डिस्कस कर लिया है। अगर आपने अभी वो वीडियो नहीं देखा है तो आप एक बार उन वीडियोस को देख लीजिए वापस से। और आज हम Part-3 डिस्कस करेंगे, तो बिना हम अपना टाइम वेस्ट किए हुए स्टार्ट करते हैं वीडियो। जो हमारा पहला वर्ड है वो पहला वर्ड है फास्टीडियस। फास्टीडियस का मतलब होता है very attentive, the one who is not easy going, कोई ऐसा इंसान जो कि ईजी गोइंग ना हो, the one who is concerned about accuracy and detail, ऐसा इंसान जो हर छोटी छोटी डिटेल में बड़ा ध्यान देता है, जो हर बात में एक्यूरेसी मेंटेन करना चाहता है, ऐसे ही इंसान को हम बोलेंगे फास्टीडियस। अब फास्टीडियस का एंटोनिम अगर हमें जानना है तो मैं आपको पहले इसका एंटोनिम बता देती हूँ। फास्टीडियस का एंटोनिम इन ऑप्शंस में से हो जाएगा ऑप्शन डी एडजस्टेबल, क्योंकि हमें पता है कि एडजस्टेबल का मतलब होता है the one who is easy going, the one who is able to be adjusted, ऐसा इंसान जो एडजस्ट हो जाता हो, चीज़ों को अडेप्ट कर लेता हो, अपने आसपास के एनवायरनमेंट के हिसाब से वो ढल जाता है, ऐसे इंसान को हम एडजस्टेबल बोलते हैं। लेकिन फास्टीडियस का मतलब है नॉट ईजी गोइंग, तो ये एक दूसरे के एंटोनिम हो गए। अब जो दूसरे वर्ड्स हैं, दूसरे वर्ड्स के भी मैं आपको मीनिंग बता देती हूँ। जो पहला वर्ड है दैट इज फसी। फसी का मतलब हो जाता है the one who is concerned about every little detail, ऐसा इंसान जो कि हर छोटी छोटी डिटेल पे ध्यान देता हो। तो फसी और फास्टीडियस ये तो एक दूसरे के सिनोनिम ही हो गए। फिर option B is cooperative. Cooperative का मतलब होता है हेल्पफुल, मतलब मिलके काम करने वाला, हेल्प करने वाला, सहायक, सहयोगी, ये मतलब हो गया कोऑपरेटिव का। Then option C is promising. Promising का मतलब होता है एनकरेजिंग, होपफुल, मतलब आशाजनक, भरोसा देने वाला। सी कभी कभी हम बोलते हैं कि a promising film actor, this is only for an example, हम बोलते हैं ना अ प्रॉमिसिंग फिल्म एक्टर, तो इसका मतलब क्या है? इसका मतलब यहाँ पे यही बन रहा है कि he is showing signs of future success, मतलब कहीं ना कहीं फ्यूचर में वो सक्सेसफुल होगा, इसकी हमें आशा है, हमें थोड़ा सा भरोसा है। तो प्रॉमिसिंग का मतलब भी यही होता है कि एनकरेजिंग या फिर होपफुल। आई होप आपको मैं क्लियर कर पाई हूँ यहाँ पे प्रॉमिसिंग का मीनिंग। और एडजस्टेबल जो ऑप्शन डी है हमारा, इसका मीनिंग तो मैं आपको पहले ही बता चुकी हूँ कि the one who is easy going, और फास्टिडियस का एंटोनिम भी यही हो जाएगा। आइए नेक्स्ट वर्ड देख लेते हैं हम अपना। Next word is explicit. Explicit का मतलब होता है स्पष्ट बात, मतलब एकदम क्लियर कट बात, एकदम डायरेक्ट या फिर स्ट्रेट फॉरवर्ड। जब हम कोई क्लियर कट बात बोल देते हैं एकदम स्ट्रेट फॉरवर्ड मैनर में, उसी को हम एक्सप्लिसिट बोलेंगे। अब यहाँ पे अगर मैं आपको इसका एंटोनिम बता दूं तो एक्सप्लिसिट का एंटोनिम हो जाएगा ऑप्शन डी एम्बिगुअस, क्योंकि एम्बिगुअस का मतलब होता है things that are not clear, चीज़ें जो कि स्पष्ट ना हो, अस्पष्ट हो, उन्हीं चीज़ों को हम बोलेंगे एम्बिगुअस। तो एक्सप्लिसिट और एम्बिगुअस एक दूसरे के एंटोनिम हो गए। अब जो दूसरे वर्ड्स हैं, दूसरे वर्ड्स के मीनिंग देखिए। First word is elusive. Elusive का मतलब होता है the one who is difficult to catch, मतलब ऐसा इंसान जिसको पकड़ा ना जा सके, जो पकड़ में ना आए, जो हाथ में ना आए, ये हो जाएगा elusive. Then option B is allusive. Allusive का मतलब हो जाएगा containing suggestion rather than any clear mention, मतलब इसमें सिर्फ आपको सुझाव मिलेगा, सजेशन मिलेगा, लेकिन क्लियरली कुछ चीज़ें मेंशन नहीं करके दी गई होंगी, मतलब सांकेतिक नेचर का हो जाए थोड़ा सा, मतलब यहाँ पे आपको सजेशन तो मिले, संकेत मिले, लेकिन यहाँ पे क्लियरली कोई बात मेंशन ना की गई हो, इसे बोलेंगे हम लोग allusive. Then option C is ambidextrous. Ambidextrous का मतलब हो जाएगा the one who is able to use right and left hands equally well, मतलब ऐसा इंसान जो कि अपना सीधा और उल्टा हाथ अच्छे से यूज कर सकता है, इसे ही हम लोग बोलेंगे एम्बीडेक्स्ट्रस। तो आई होप आपको एक्सप्लिसिट का मीनिंग क्लियर है, एक्सप्लिसिट का एंटोनिम क्लियर है, जो तीन ऑप्शन दिए हैं दूसरे उनका भी मीनिंग क्लियर है। अगला वर्ड देखते हैं हम अपना। Next word is bleak. Bleak का मतलब होता है समथिंग दैट इज डल, कोई चीज़ जो कि चार्मलेस हो, फीकी सी हो, बेरंग, उस चीज़ को हम लोग बोलेंगे ब्लीक। जो ऑप्शंस दिए हैं उन ऑप्शंस में से इसका एंटोनिम हो जाएगा option C that is bright, क्योंकि हम सभी को पता है कि ब्राइट का मतलब होता है समथिंग दैट इज चार्मिंग, कोई चीज जो चमकीली सी हो, जो बेरंग ना हो, उसे हम बोलेंगे ब्राइट। अब जो दूसरे ऑप्शंस दिए हैं इन ऑप्शंस को देखिए। डल का मीनिंग तो आ, मैंने आपको बता ही दिया है कि ब्लीक और डल एक दूसरे के सिनोनिम हो जाएंगे, क्योंकि ब्लीक का मतलब होता है डल और डल का मतलब होता है bleak. Then option B is dark. देखिए डार्क का अलग अलग कंटेक्स्ट में अलग अलग मीनिंग होता है। कभी डार्क का मतलब होगा अंधेरा, कभी डार्क का मतलब होगा काला, ऐसे अलग अलग कंटेक्स्ट में डार्क के अलग अलग मीनिंग होते हैं। Then option C is bright, जिसका मतलब मैं आपको बता चुकी हूँ, चमकीला सा। Then option D is exposure. Exposure का मतलब होता है रिवीलेशन ऑफ समथिंग सीक्रेट, मतलब कोई सीक्रेट सी चीज़ है, कोई गुप्त चीज़ है, उसको रिवील कर देना, भांडा फोड़ देना उस चीज़ का पब्लिकली, इसे हम बोलेंगे एक्सपोजर। तो आई होप आपको ब्लीक का मीनिंग क्लियर है, जो दूसरे वर्ड्स दिए हैं उनका मीनिंग क्लियर है, और ये भी क्लियर है कि ब्लीक का एंटोनिम हो जाएगा ऑप्शन सी ब्राइट।
नेक्स्ट हमारा जो वर्ड है वो है कंकर। कंकर का मतलब होता है एग्री, मतलब एग्री विथ अ डिसीजन, किसी भी डिसीजन से सहमत होना, ये मतलब हो जाएगा कंकर का। अब मैं जो ऑप्शन है उनमें आपको इसका एंटोनिम बताती हूँ। इसका सही एंटोनिम हो जाएगा ऑप्शन ए डिसएग्री, क्योंकि डिसएग्री का मतलब होता है कि सहमति ना होना। तो आई होप आपको कंकर का एंटोनिम इन चार ऑप्शंस में से क्लियर है। जो दूसरे वर्ड्स हैं उनके मीनिंग जानते हैं। आइए देखिए, यहाँ पे आप देख सकते हैं कि आपको जो दूसरे ऑप्शंस भी दिए हुए हैं वो बहुत ही ज़्यादा ईजी हैं, इनके मीनिंग तो पता ही होते हैं सबको, फिर भी मैं एक बार डिस्कस कर लेती हूँ। Option B is disappear. Disappear का मतलब होता है वैनिश, गायब हो जाना, मतलब लुप्त हो जाना। Option C is disarrange. Disarrange का मतलब हो जाएगा डिसऑर्डर, मतलब चीज़ों को अस्त व्यस्त कर देना, व्यवस्थित चीज़ें हैं जो सुव्यवस्थित चीज़ें हैं उनको अव्यवस्थित कर देना, ये मतलब हो जाएगा डिसअरेंज का मतलब डिसऑर्डर कर देना। Then option D is discourage. Discourage का मतलब हो जाएगा डीमोरलाइज, मतलब cause something to lose confidence. कोई एक चीज़ है, कोई एक इंसान है, उसको डीमोरलाइज करना, उसकी हिम्मत तोड़ना, उसका उत्साह कम करना, इसे हम बोलेंगे डिस्करेज करना। तो आई होप आपको मीनिंग क्लियर है, कंकर का एंटोनिम भी क्लियर है। नेक्स्ट वर्ड देख लेते हैं। Next word is veneration. Veneration का मतलब होता है रिस्पेक्ट, मतलब आदर सम्मान करना। अब जो ऑप्शंस दिए हैं उनमें से इसका एंटोनिम हो जाएगा ऑप्शन डी डिसरिस्पेक्ट, क्योंकि आप देख सकते हैं कि अगर मैंने वेनरेशन का मतलब रिस्पेक्ट बताया है तो उसका एंटोनिम तो डिसरिस्पेक्ट ही होगा ना, मतलब लैक ऑफ रिस्पेक्ट, अनादर करना। अब जो ऑप्शंस दिए हैं उन ऑप्शंस को देखिए। Option A is fear. Fear का मतलब सबको पता होता है, फियर का मतलब होता है डर। Then option B is reverence. Reverence का मतलब होता है डीप रिस्पेक्ट फॉर समथिंग और समवन, मतलब किसी के लिए बहुत ज़्यादा सम्मान की भावना होना मन में, मतलब श्रद्धा होना किसी के प्रति, इसे हम बोलेंगे reverence. Then option C is remorse. Remorse का मतलब होगा डीप रिग्रेट और गिल्ट, मतलब पछतावा होता है ना जब हम कुछ गलती कर देते हैं, पश्चाताप की भावना होती है मन के अंदर, मतलब डीप रिग्रेट और गिल्ट, ये मतलब हो जाएगा ऑप्शन सी रिमोर्स का। तो आई होप वेनरेशन का मीनिंग क्लियर है। वेनरेशन मीन्स रिस्पेक्ट, इसका एंटोनिम हो जाएगा डिसरिस्पेक्ट। जो दूसरे वर्ड्स हैं उनके भी मीनिंग क्लियर है। तो फ्रेंड्स ये कुछ वर्ड्स थे जो मैंने आज आपके साथ डिस्कस किए। ये जो वर्ड्स हैं इनके सही एंटोनिम क्या होंगे ये मैंने आपको बताया है। जो दूसरे वर्ड्स हैं उनके भी मीनिंग समझाने की कोशिश की है। आई होप आपको सारे वर्ड्स अच्छे से क्लियर होंगे। आगे और भी हम अच्छे अच्छे शोज लाएंगे आपके लिए, जैसे कि antonym, synonym, one word substitution, idiom and phrases, error detection and correction, ये सारे शोज हम रेगुलर बेसिस पे लाते रहेंगे। तब तक के लिए stay tuned with us. Thank you so much, wish you all the best.